अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ boneless chicken fry बनाने की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान रेसिपी है। आपका chicken fry बाहर से एकदम क्रिस्पी होगा और अंदर से एकदम सॉफ्ट और जूसी। बस आपको मेरे बताए हुए टिप्स फॉलो करने और साथ में ये बहुत डिलीशियस सी चटनी भी बनने वाली है, जो कि इसके टेस्ट को दुगना कर देगी। तो चलिए देख लेते हैं ये super delicious boneless chicken fry हम किस तरह से बनाएँगे। chicken fry बनाने के लिए मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ 300 ग्राम boneless chicken. मैं यहाँ पर थाइस के पीसेस यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो ब्रेस्ट के भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप chicken fry बनाने जा रहे हैं तो अगर आप एक स्टेप उसमें कर लेंगे और वो स्टेप है उसकी ब्राइनिंग, तो यकीन माने आपका जो chicken fry बनकर तैयार होगा वो बेहद लजीज, बहुत टेस्टी बनेगा और हर कोई आपसे उसकी रेसिपी पूछेगा। ब्राइनिंग से क्या होता है, जो अंदर तक टेस्ट होता है नमक और सिरके का, वो अंदर तक चला जाता है और चिकन अंदर से फीका नहीं लगता है। तो ब्राइनिंग के लिए बस दो ही इंग्रेडिएंट चाहिए होते हैं, वो है नमक और सिरका, और थोड़ा सा टाइम चाहिए होता है, जैसे आप आधा घंटा, पौन घंटा, एक घंटा या फिर ज़्यादा टाइम है तो दो तीन घंटा उसमें रख दें, फिर आप chicken fry बनाएं तो आप देखेंगे बहुत टेस्टी आपका chicken fry बनकर तैयार होगा। तो चलिए अब पहले इसकी ब्राइनिंग कर लेते हैं। तो ब्राइनिंग के लिए हमें क्या करना है, चिकन को पानी में अच्छी तरह से डुबो देना है और फिर इसमें नमक डालना है। तो ये थोड़ा ही सा चिकन है, 300 ग्राम, तो मैं बस एक टीस्पून नमक डाल रही हूँ और दो टीस्पून के करीब इसमें सिरका डाल देंगे। अच्छी तरह से इसको मिला देंगे और टाइम के हिसाब से इसको छोड़ देंगे, आधे घंटे के लिए, पौन घंटे के लिए। आ, मतलब आप जितना इसको ज़्यादा छोड़ेंगे उतना ही अच्छा आपका चिकन ब्राइन होगा और फिर ये गल भी जाता है तो इसकी कुकिंग टाइमिंग भी कम हो जाती है, यानी कि इसको पकने में फिर ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। जब आपका चिकन ब्राइन हो जाए तो फिर आप इस चिकन को तीन चार पानी से, साफ़ पानी से धो लीजिएगा। हमें इसमें से नमक और सिरके का पानी हटा देना है और तीन चार पानी से इसको अच्छी तरह से धो लेना है। और फिर इसका जो पानी है उसको बिल्कुल अच्छे से ड्राई कर लीजिएगा। इसको पाँच सात मिनट के लिए छन्नी के ऊपर रख दीजिएगा, जिससे कि इसमें जितना भी एक्सेस पानी है वो रिमूव हो जाएगा। उसके बाद ही हम इसमें मसाले शामिल करेंगे। तो ये प्रोसेस मैं कर लेती हूँ, फिर हम इसमें मसाले ऐड करते हैं। तो यहाँ पर मैंने चिकन को धो लिया है और पानी भी सुखा लिया है। तो अब मसाले इसमें डाल लेते हैं। मैं इसमें थ्री बाय फोर टी स्पून के करीब डालूँगी नमक और एक टीस्पून के करीब मैं इसमें लाल मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ। एक टीस्पून मैंने डाली है इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि इसका रंग अच्छा आएगा। एक टीस्पून डालेंगे धनिया का पाउडर, एक टीस्पून डाल देंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और एक तिहाई टीस्पून डाल देंगे हल्दी का पाउडर, आधा टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और एक टीस्पून डाल देंगे इसमें चाट मसाले का पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। और ये थोड़ा सा मैं इसमें फूड कलर डाल रही हूँ, red orange food colour, optional है, नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप कर दीजिएगा।
एक टेबल स्पून डाल देंगे इसमें बेसन, एक टेबल स्पून डाल देंगे बारीक वाली सूजी। सूजी डालने से ये एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनेंगे, नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। एक टेबल स्पून डाल देंगे कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट या फिर चावल का आटा। और थोड़ी सी kasuri methi डालेंगे एक टीस्पून के करीब और अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। तो बस एक टीस्पून अदरक, एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट डाला है मैंने और एक नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे। और अच्छी तरह से इन मसालों को हमें हाथों की मदद से मिला देना है। और टाइम की सहूलियत के हिसाब से इसको मैरिनेट कर लेंगे, क्योंकि मैंने ऑलरेडी ब्राइनिंग करी हुई है तो मैं इसको बहुत ज़्यादा मैरिनेट नहीं कर रही हूँ, मैं बस आधे घंटे के लिए कर रही हूँ, लेकिन आप ज़्यादा टाइम के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं, ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हैं। इधर हम इसके साथ सर्व करने के लिए एक मज़ेदार सी चटनी बना लेते हैं। एक मुट्ठी ले लेंगे हरा धनिया, पुदीना भी आप डाल सकते हैं आधा मुट्ठी, तीन चार हरी मिर्च ले लेंगे या फिर टेस्ट के हिसाब से ले लीजिएगा। और तीन मैं इसमें लहसुन के क्लोव्स डाल रही हूँ और इसी के साथ इसमें डालेंगे तीन से चार टीस्पून दही और आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे और साथ में डालेंगे इसमें आधा टीस्पून नमक या फिर टेस्ट के हिसाब से आप नमक डाल लीजिएगा। अब बग़ैर पानी डाले इसको पीस लेते हैं। अगर ज़रूरत महसूस होती है तो थोड़ा सा पानी आप इसमें डाल सकते हैं। तो चलिए इसको ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी चटनी हो चुकी है ग्राइंड और बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त हमारी ये चटनी बनकर तैयार हुई है, जो किसी भी chicken fry या किसी भी कबाब के टेस्ट को दोगुना कर देती है। तो इसको आप बना लेंगे तो आपके chicken fry का टेस्ट दोगुना हो जाएगा। तो चलिए अब चिकन को हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर मैंने तेल को गर्म कर लिया है। जब तेल प्रॉपर मीडियम हॉट हो जाएगा तभी हमें इसमें चिकन के पीसेस डालने हैं। कच्चे तेल में चिकन के पीसेस मत डालिएगा, वरना सारा मसाला तेल में बह जाएगा। और जब इसमें आप चिकन के पीसेस डालें तो एक मिनट के लिए इसको टच मत कीजिएगा। गैस की फ्लेम को मैं यहाँ पर लो कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी तेल बहुत तेज़ गर्म है। मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको गर्म किया था, तो अभी इसका टेम्परेचर थोड़ा कम कर देंगे क्योंकि हमें चिकन को गलाना भी है। तो लो फ्लेम पर इसको चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, साइड्स बदलते रहेंगे। और अगर आप बोन्स के साथ चिकन पका रहे हैं तो इसकी कुकिंग टाइमिंग थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी, यानी कि आठ से दस मिनट लग सकते हैं आपको इसको लो फ्लेम पर पकाने में। लेकिन क्योंकि ये boneless chicken है और चिकन थाइस के पीसेज हैं तो ये चार से पाँच मिनट में गल जाएंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद जब चिकन की कोटिंग फर्म हो गई तब मैंने इसकी साइड को बदल दिया है और अब लो फ्लेम पर मैं इसको चार से पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। बीच बीच में साइड से इसकी टर्न करते रहेंगे जिससे कि चिकन हर तरफ से गल जाएगा। और लास्ट के एक से दो मिनट गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे जिससे कि जो चिकन की आउटर कोटिंग है वो क्रिस्पी हो जाएगी। तो इस इस पॉइंट पर मैंने गैस की फ्लेम को हाई कर दिया है और हमारा chicken fry बनकर तैयार है।
और यहाँ पर हमारा boneless chicken fry बनकर तैयार है और आप देख सकते हैं कितना परफेक्टली डन है। आउटर कोटिंग भी इसकी कितनी क्रिस्पी लग रही है और अंदर से भी ये परफेक्टली कुकड है। बस आप कुछ चीज़ों का ध्यान रखें जब आप chicken fry बनाएं। पॉसिबल हो तो चिकन की ब्राइनिंग कर लें और जब चिकन को फ्राई करें तो पहले तेल को प्रॉपर मीडियम गर्म कर लें। जब वो अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद ही इसके अंदर चिकन के पीसेस ड्रॉप करें। और जब आप चिकन के पीसेस ड्रॉप कर दें तो एक डेढ़ मिनट के लिए उसको टच ना करें ताकि उसकी जो आउटर कोटिंग है वो फर्म हो जाए। उसके बाद ही उसकी साइड्स को बदलें। इन सब चीज़ों का आप फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे आपका chicken fry एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगा। अब जब आप दोबारा से चिकन को फ्राई करें तो तेल को फिर से प्रॉपर मीडियम हॉट कर लें। उसके बाद ही इसके अंदर चिकन के पीसेस ड्रॉप करें और फिर से सेम उसी प्रोसीजर से इसको फ्राई कर लें। तो सुना आपने कितना क्रिस्पी हमारा chicken fry बनकर तैयार हुआ है। Extra Crispy बनाना है तो इसमें थोड़ी सी सूजी डाल लीजिएगा, जिससे कि बहुत क्रिस्पी आपका chicken fry बनकर तैयार होगा। या फिर चावल का आटा डाल लीजिएगा। और अंदर से भी आप देख सकते हैं एकदम परफेक्टली डन है और कितना जूसी लग रहा है। अंदर से भी ये बहुत जूसी बनकर तैयार हुआ था। और ये जो हमने चटनी इसके साथ बनाई है तो इसको ज़रूर बना लीजिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है आपको। ट्राई कीजिएगा, अपनी फीडबैक्स मुझको ज़रूर दीजिएगा। आपका boneless chicken fry कैसा बना।
रेसिपी पसंद आई है तो
प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।